अब हम थोड़ा छेत्र की राजनीत पार आते हैं प्रदीप पटेल मौझूदा बिधायक है भाजपा से और इसके लाभा इसे पूर में महा सुखें सिंग बनना बिधायक थे तो सुखें सिंग बनना का कारेकाल बहतर था या प्रदीप पटेल कब हमको देखिए बरतमान में हम कमाने खाने बाले आदमी हम ना उनकी मतलब किया ना राजनीती को जानते हैं ना मतलब परतमान की हमको प्रदीप पटेल को देखा तो अभी तक मतलब हमारे नजर में गाओं में हमारे दिखें नहीं है उदर निकलते भी हैं तो रुकने को कभी मतलब ये नसोची मतलब चुनाओ के पहले आए रहे होंगे चुनाओ के पहले मतल़ आए थे इसके बाद मतलभ Dwara फिर जब से चुनाओ कNow घुटाम हो गया तब से अभी ताक देखने को तो हमको नहीं मिले जनता संतुष्ट नजार आती यह कि शेतR में आप भी लोगों से मिलते होंगे तो इतना तो प्रदीव पटेल का तो नहीं दिकरा, वो तो नहीं आएंगे, वो मतलब बर्दमान उनको टिकेट मिलेगा, तो संभब नहीं है, बांकी भाजपा से वहां किसी को मिल जाएगा, तो यह मतलब जीत है, जीला बन बाया गया, जीला बन गया है, मोगान जापका, अभी जीला मतलब पहरेगा, उसी दिन से चालू हो जाए कारिकाल, अभी से पखोसणा की गई है, आपके यहां एक बीजेपी में नेता सामिल हुए है, जो पिछले बार बीस्पी से चुनाओ लड़ थी, म्रिगेंद सिंग, तो म्रिगेंद सिंग को लेकर के, क्या सोचते हैं आप कीछा है, यह कैसे है, यह就到 बाल यह है, इसससी डिनी जाना जाता है, को अधर साहब से बाद कीछिए पर जा तो म हैतो सब्सक्राइब को वड़ाया है, वहारिका यह ुद्क में ओए है, टुडने को माले प्रदी अ अफिन उसी अचरे कर बार बीस्ता करें तो मिलनें intensively, श झाल झाल